सवाल निम्नलिखित में से किस सूफी संत के विचारों को सिखों के धार्मिक ग्रंथ आदि ग्रंथ में समाविष्ट किया गया है? A. Sheikh Moinuddin Chishti, B. Qutubuddin Bakhtiyar Kaki, C. Fariduddin Ganj e Shakar, D. Sheikh Nizamuddin Auliya. सही उत्तर है सी. फरीदुद्दीन गंज ए शकर। सवाल प्रसिद्ध संत शेख सलीम चिश्ती रहते थे। A. Delhi, B. Ajmer, C. Fatehpur Sikri, D. Lahore. सही उत्तर है सी. फतेहपुर सीकरी। सवाल निम्नलिखित में से किसे शेख उल हिंद की उपाधि दी गई थी? A. Baba Fariduddin, B. Khwaja Qutubuddin Bakhtiyar Kaki, C. Khwaja Moinuddin Chishti, D. Sheikh Salim Chishti. सही उत्तर है डी. शेख सलीम चिश्ती। सवाल सर्वाधिक रूढ़िवादी सूफी संप्रदाय था। A. Chishti, B. Suhrawardi, C. Naqshbandi, D. Qadri. सही उत्तर है सी. नक्शबंदी। सवाल सूफी मत का निम्नलिखित में से कौन सा सिलसिला संगीत के विरुद्ध था? ए. चिश्तिया, बी. सुहरावर्दिया, ग. कादरिया, डी. नक्शबंदिया। सही उत्तर है डी. नक्शबंदिया। सवाल दिए गए जोड़े में से गलत जोड़ी की पहचान करें। ए. चिश्ती दिल्ली और दोआब, बी. सुहरावर्दी सिंध, सी. औलिया मध्य प्रदेश, डी. फिरदौसी बिहार। सही उत्तर है सी. औलिया मध्य प्रदेश। सवाल निम्नलिखित में से किस सूफी ने कृष्ण को औलिया माना था? A. Shah Muhammad Ghaus, B. Shah Abdul Aziz, C. Shah Waliullah, D. Khwaja Mir Dard. सही उत्तर है ए. शाह मोहम्मद गौस। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा सूफीवाद से संबंधित नहीं है? ए. उलेमा, बी. खानका, सी. शेख, डी. समा।
सही उत्तर है ए. उलेमा। सवाल कृष्ण के जीवन पर कविता प्रेम वाटिका किसके द्वारा रचित थी? A. Bihari, B. Surdas, C. Raskhan, D. Kabir. सही उत्तर है सी. रसखान। सवाल निम्नलिखित में से कौन भक्ति आंदोलन से संबंधित नहीं है? A. Vallabhacharya, B. Chaitanya, C. Guru Nanak, D. Amir Khusro. सही उत्तर है डी. अमीर खुसरो।